हेलो फ्रेंड्स, jharkhand gk के इस सेशन में आप सभी का तहे दिल के साथ एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है गाइज कि जो JSSC CGL का एग्जाम डेट है गाइज एकदम final and clear and crystal हो चुका है, 21 और 22 को लिया जाएगा गाइज। इसीलिए तैयारी को मजबूत तरीके से बेहतर बनाने के लिए हमारे इस सेशन को अंत तक जरूर देखिए। और जितने भी मैं प्रश्न लाता हूं फ्रेंड्स इस सेशन में सभी के सभी इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आप लोग के बीच में, निम्नलिखित में से सत्य कथन का चुनाव करना है फ्रेंड्स। ऑप्शन आप लोग के बीच है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer friends. चना का सर्वाधिक उत्पादन गोड्डा में होता है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और ध्यान धान की बात करें तो यह सिंहभूम में ज़्यादा होता है, और गन्ने की बात करें तो रांची में ज़्यादा होता है, और सॉरी गन्ने की बात करें तो हजारीबाग में गाइस, और फूलगोभी की बात करें यानी कि गोभी तो वो रांची में ज़्यादा होता है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, असत्य कथन का चुनाव करना है। कथन ए बोलता है सलैया जलाशय परियोजना सिमडेगा में अवस्थित है। कथन बी बोलता है नकटी जलाशय परियोजना पूर्वी सिंहभूम में अवस्थित है। तो बताना है कि कौन सा कथन असत्य है। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा। दोनों का दोनों कथन असत्य है, ठीक है। अगर सलैया जलाशय परियोजना की बात करें तो ये सिमडेगा में नहीं बल्कि हजारीबाग में स्थित है गाइस। और नकटी जलाशय परियोजना की बात करें तो ये पूर्वी सिंहभूम में न होकर पश्चिमी सिंहभूम में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वन्य क्षेत्र के विस्तार की दृष्टि से झारखंड का भारत के राज्यों में स्थान कितना है, यानी भारत में टोटल कितने स्थान पर आता है झारखंड वनों के विस्तार के स्तर पर आधार पर। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer, दसवां स्थान पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खल्लू कृषि क्या है गाइस? ऑप्शन आप लोग के बीच में है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के शब्द दिए जा सकते हैं और आप लोग को पूछ लिया जाएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer. Jharkhand में स्थानीय कृषि का नाम है खल्लू कृषि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की सिंचाई की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इस टाइप का क्वेश्चन बहुत ही ट्रेंडिंग है जी। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct, Seraikela Kharsawan में सर्वाधिक अगर नहरों की सिंचाई की व्यवस्था की गई है तो सरायकेला खरसावां में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयल कारो परियोजना को बंद करने का कारण क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the B is the correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स, आदिवासियों का विरोध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप जोन थर्ड के तहत झारखंड के कितने जिले आते हैं? तो इसके अंतर्गत टोटल पंद्रह जिले आते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में गलत युग्म का चुनाव करना है फ्रेंड्स। एक तरफ काल है, उसका नामकरण है। समुद्रगुप्त में झारखंड का नाम मरुण देश था। चंद्रगुप्त द्वितीय काल में कुक्कड़लाड़ था। ऐतरण्य ब्राह्मण में वार्तीय प्रदेश था और ऋग्वेद में किक्कट प्रदेश। तो बताना है कौन सा युग्म गलत है आप लोग को।
बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer होगा। आज ऐतरण्य ब्राह्मण में जो है वात्य प्रदेश के नाम से झारखंड को नहीं जाता जाना जाता था, बल्कि किस नाम से जाना जाता था? ऐतरण्य ब्राह्मण में पुंड्र या पुंड के नाम से जाना जाता था, ये याद रखिएगा। बाद बाकी जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नागवंशी शासन व्यवस्था में प्रथम शासन कौन था? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा friends, option number B is the correct answer होगा, फनी मुकुट राय। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र मुस्लिम आक्रमण से पूर्णतः बचा रहा था? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा धनबाद। ठीक है, कोयला नगरी धनबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ा पंचायत शासन व्यवस्था में गांव के धार्मिक कार्यों का संपादन कौन करता है? जितने भी शासन व्यवस्थाएं आते हैं झारखंड में, सभी के सभी अच्छी तरह से आप लोग याद कर लीजिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोग को पूछा जाएगा फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा option number A is the correct answer होगा, पाहन। अगला है, बिरहोर जनजाति के शासन व्यवस्था के सर्वोच्च संगठन टंडा का मुखिया क्या कहलाता है? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer हो जाएगा, नायक कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मांझी के सचिव के रूप में कौन कार्य करता है? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा friends, option number B is the correct answer होगा, गुणैत। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंगिका भाषा को इनमें से किस भाषा का ही एक रूप माना जाता है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मैथिली भाषा का। अगला क्वेश्चन है, हो दुरण नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer हो जाएगा, डब्ल्यू जी आर्चर। अगला क्वेश्चन है, नागपुरी भाषा से संबंधित प्रमुख रचना नागवंशावली की रचना किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा, बेनीराम महत्ता ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूची वन को सूची टू से मिलान करना है फ्रेंड्स। एक तरफ जिला है और एक तरफ है उस जिले में पर्यटन स्थल। अगला जो ऑप्शन आप लोग के बीच में दिए गए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, तो बताइए सही आंसर कौन सा होगा, यानी सही ऑप्शन का चुनाव करिए। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन डी सही जवाब होगा। अगर गढ़वा जिले में बात करते हैं तो कौन सा पर्यटन स्थल आता है? आपका बंसीधर मंदिर आता है। पाकुड़ में आपका वीर खाता का किला और पूर्वी सिंहभूम में आपका रंकिनी मंदिर और आपका पश्चिमी सिंहभूम में आता है राम तीर्थ। देखिए ये आपका रंकनी मंदिर जो है गाइज, जो पूर्वी सिंहभूम के अंतर्गत आ रहा है, पूर्वी सिंहभूम के अंतर्गत आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं प्रीवियस ईयर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य के किस जिले में इल्मेनाइट पाया जाता है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ये रांची जिले में पाया जाता है, option B is the correct answer हो जाएगा। अगला है, झारखंड में इनमें से किस जिले में बोर बोरिलियम पाया जाता है?
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा friends, option number D is the correct answer होगा। कोडरमा और गिरिडीह ये दोनों जिलों में आपका बोरेलियम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हैदराबाद इंडस्ट्रीज की अवस्थिति झारखंड राज्य के किस जिले में है? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, देवघर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में अवस्थित निम्न में से किस कंपनी द्वारा कृषि उपकरण का निर्माण किया जाता है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा, एग्रीको कंपनी के द्वारा। अगला है, झारखंड राज्य में किस स्थान पर तसर अनुसंधान केंद्र स्थापना की गई है? प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ सवाल। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer, Nagri Ranchi में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरसा आंदोलन के पश्चात निम्न में से कौन से दो अनुमंडल का गठन किया गया? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा, खूंटी और गुमला का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सफाहोड़ आंदोलन के नेता थे, प्रमुख नेता थे? तो यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सभी के सभी सत्य है फ्रेंड्स, यानी कि option D is the correct answer होगा। बगम मांझी, पगान मरांडी और पेका मुर्मू, ये दो तीनों जो है प्रमुख नेता थे सफाहोड़ आंदोलन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदारी आंदोलन का पहला चरण संचालित हुआ था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जितने भी आंदोलन हुए उनके सन याद रखिएगा। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number B is the correct answer होगा, अठारह सौ अंठावन से अठारह सौ इक्यासी के बीच ये पहला आपका चरण हुआ था सरदारी आंदोलन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक अगला है, संथाल विद्रोह से पूर्व भवनाडीह गांव में आयोजित बैठक में निम्न में से कौन सा नारा दिया गया है? ये नारा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, पूछा जा चुका है। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer, अपना देश अपना राज, दूर भगाओ विदेशी राज, ये पूरा नारा था गाइस। अगला है, सोबरन मांझी आदर्श विद्यालय योजना के तहत झारखंड में कितने सरकारी विद्यालयों को आदर्श स्कूलों के रूप में विकसित किया जाना है? इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा, पांच हजार विद्यालयों को, याद रखिएगा। अगला है, समेकित मत्स्य पालन योजना में प्रायोगिक तौर पर किसका पालन आरंभ किया जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number D is the correct answer होगा, ए और बी दोनों का, मछली सा बत्तख और मछली सा सूकर दोनों आ, का पालन किया जाएगा समेकित समेकित मत्स्य पालन के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरांग गोमपे जयपाल सिंह मुंडा पादेशीय छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत अधिकतम कितने छात्रों को देश से बाहर पढ़ाई करने हेतु वित्तीय सहायता प्रदान करने का लक्ष्य है फ्रेंड्स? तो इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा friends, option number D is the correct answer होगा, पच्चीस विद्यार्थियों के लिए। अगला है, निम्न में से सही युग्म का चुनाव करना है। एक तरफ योजना है उनका वर्ष का यानी कब प्रारंभ हुआ था। योजना बनाओ अभियान दो हज़ार सोलह में, सरस्वती योजना दो हज़ार पंद्रह में, ऊर्जा मित्र योजना दो हज़ार अठारह में, शहरी वानिकी योजना दो हज़ार बीस इक्कीस में। तो बताइए सही युग्म कौन सा है?
इसका बिल्कुल ही करेक्ट जवाब होगा option number A is the correct answer होगा। यहाँ पर जो सही युग में योजना बनाओ अभियान 2016 में प्रारंभ हुआ था। सरस्वती योजना की बात करें फ्रेंड्स तो याद रखिएगा 2014 में। ऊर्जा ऊर्जा मित्र योजना की बात करें तो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है 2017 में। और सह सह शहर वानिकी योजना की बात करें तो ये आपका 2021-22 में शुरुआत हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरोज लकड़ा किस खेल से संबंधित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि खेल खिलाड़ी से एक सवाल हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number D is the correct answer होगा एथलीट। अगला है, झारखंड राज्य के झारखंड राज्य में किस वर्ष राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा friends option number C is the correct answer होगा 2011 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार 2021 किस नागपुरी शॉर्ट फिल्म को मिला? तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number D is the correct answer होगा बांधा खेत को। अगला क्वेश्चन है, देवघर स्थित इनमें से किस स्थान को रावण का हेलीपैड भी कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अभी झारखंड में यहाँ पर एक हादसा हुआ था गाइस, इसलिए ये हाईलाइटेड है। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer होगा त्रिकुट पहाड़ी। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य में कितनी प्रतिशत गरीबी है? इसका बिल्कुल ही सही जवाब होगा option number A is the correct answer होगा। ये आंकड़ा याद रखिएगा 42.16%। अगला है, 2019 से 2021 तक झारखंड के किस जिले में वन क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि हुई है? इसका बिल्कुल ही सही जवाब होगा option number B is the correct answer होगा गढ़वा जिले में। ठीक है, कुल अगर आंकड़े की बात करें तो फोर्टी पॉइंट तेरह परसेंट तेरह परसेंट है गाइज, ये वृद्धि हुआ है यहाँ पर वन क्षेत्रों में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड बजट 2023-24 किसने पेश किया? ये भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जिसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number B is the correct answer होगा रामेश्वर उरांव ने। अगला है, देवघर के बाद झारखंड के कौन से जिले में एम्स का निर्माण प्रस्तावित है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number B is the correct answer होगा गाइस। ठीक है, रांची में, एक तो धनबाद में है, दूसरा देवघर में भी हो गया है प्रस्तावित, और तीसरा अब होगा रांची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में अब तक कुल कितने श्रेष्ठ जनों को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। सभी जितने भी पद्मश्री में श्री से सम्मानित व्यक्तियां हैं उनके नाम याद जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ से क्वेश्चन बनने लायक है। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, टोटल तेईस। अगले सवाल के बढ़ते हैं, झारखंड में आयुष्मान भारत का लाभ लेने वाला प्रथम लाभुक कौन था? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ये हेल्थ से रिलेटेड इशू है, तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer होगा पूनम महतो।
तो आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है फ्रेंड्स। ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से फीडबैक जरूर दीजिएगा, अच्छा लगा लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को हेल्प हो सके उनके बीच जरूर शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में उनके जरूर शेयर कर दीजिएगा और नेक्स्ट चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स सपोर्ट करने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए हमारे चैनल में। जय हिंद, जय भारत।